Hello friends, welcome to SH Fashion World. आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा सा डिजाइन लेकर के आई हूँ, जिसको आप देखिए ladies cardigan पर बना सकते हो या फिर आप इसको जो बच्चों की frocks होती है या स्कर्ट होती है उसके ऊपर भी आप इसको अप्लाई कर सकते हो। जाली वाला डिजाइन है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। इसको बनाने के लिए आपने रखने हैं सेवन के मल्टीपल में फंदे, प्लस आपको इसमें फोर एक्स्ट्रा फंदे रखने हैं। तो चलिए अब हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर लगाए हैं 18 स्टिचेस, अब सात से गुणा करके 14 और प्लस उसमें चार करके 18 फंदे मैंने यहाँ पर डाले हैं। तो चलिए अब हम इसको बनाना तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। पहली रो सीधी तरफ से, रो वन Right side से। देखिए क्या करेंगे, पहला फंदा सीधा उतारा, एक फंदा देखिए सीधा उतार लिया। अब धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे बनाएंगे, वन और ये टू, दो फंदे उल्टे बनाए, धागा पीछे ले जाएंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे, वन और ये टू। अब यहां पर हम जाली डालेंगे, तो जाली डालने के लिए धागे को यूं घुमाएंगे, फिर एक फंदा सीधा बनाएंगे। अब आगे वाले जो दो फंदे हैं वन और टू, इन दोनों का हम एक फंदा बना देंगे पीछे की तरफ से, ये इस तरह से। अब देखिए एक ये एज स्टिच छोड़कर यही हम सात फंदे रिपीट करते जाएंगे पूरी रो में, यही सात फंदे रिपीट करेंगे। तो फिर से देख लीजिए क्या किया था, दो फंदे उल्टे बनाएंगे, वन टू, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, फिर यहां पर हम जाली डालेंगे, फिर एक फंदा सीधा बनाएंगे, फिर दो फंदे पीछे की तरफ से दो का एक कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पर जाली डली है, जाली डालकर हमारा एक फंदा पड़ा है तो यहाँ पर हमने ये कम कर लिया। अब पूरी रो हमने इसी तरह से ही बनानी है। लास्ट में देखिए दो फंदे हम ये उल्टे बनाएंगे और फिर लास्ट का फंदा हम सीधा बना लेंगे। अब रो टू पर आ जाइए, ये दूसरी रो है और Wrong side है, रो टू Wrong side से। तो देखिए क्या करेंगे, पहला फंदा उल्टा उतार लिया। अब देखिए धागे को पीछे ले जाएंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे। जो पिछली तरफ से हम दो फंदे उल्टे बना रहे थे वो Wrong side से हम दो फंदे सीधे बनाएंगे। अब यहां पर पांच फंदे उल्टे बनाएंगे, वन टू, जो जाली वाला फंदा है उसको देखिए हम इस तरह से बनाएंगे, थ्री फोर और ये फाइव। पांच फंदे हमने उल्टे बनाने हैं और दो फंदे सीधे बनाने हैं। ये पूरे सात फंदे ही हम रिपीट करेंगे, दो फंदे सीधे आएंगे और पांच फंदे हम उल्टे बनाएंगे। तो इसी तरह से आपने पूरी रो ये कंप्लीट करनी है। लास्ट में देखिए दो फंदे आपके सीधे पड़ेंगे और लास्ट का फंदा आपने उल्टा बना लेना है। ये देखिए दो फंदे हमारे सीधे और लास्ट का फंदा हम उल्टा बनाएंगे।
अब आ जाइए रो थ्री पर, Right side से थर्ड रो सीधी तरफ़ से। तो इसमें देखिए क्या करेंगे, पहला फंदा सीधा उतारा, फिर धागा अपनी तरफ़, दो फंदे जो उल्टे बना रहे हैं उनको हम उल्टा ही बनाएँगे, दो फंदे उल्टे बनाएँगे। अब देखिए आगे वाले जो हम दो फंदे सीधे बना रहे थे उनको इस बार हम पहले दो का एक करेंगे। थर्ड रो में हम पहले इनका दो का एक करेंगे और ये हम आगे की तरफ़ से इस तरह से बनाएँगे। दो का एक किया, फिर एक फंदा सीधा बनाएँगे, फिर यहाँ पर जाली डालेंगे, धागे को घुमाएँगे, फिर दो फंदे सीधे बनाएँगे। और देखिए एक एज स्टिच छोड़कर यहाँ से फिर से हम अपना रिपीट स्टार्ट करेंगे, यही हम रिपीट करेंगे। तो फिर से देख लीजिए, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, अब दो फंदे आगे वाले दो फंदों का आगे की तरफ़ से एक फंदा बनाएँगे। इस तरह से दो का एक बनाया, फिर एक फंदा सीधा बनाएँगे, फिर धागे को घुमाएँगे और दो फंदे सीधे बनाएँगे। ये हम पूरी रो इसी तरह से ही कंप्लीट करेंगे। देखिए दो फंदे कैसे डाल रहे हैं हम ये डिजाइन, दो फंदे उल्टे पड़ रहे हैं, फिर दो का एक किया, फिर एक फंदा सीधा बनाया, फिर जाली डाली, फिर दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ। पूरी रो हमने इसी तरह से ही कंप्लीट करनी है। लास्ट में दो फंदे हम उल्टे बनाएँगे और लास्ट का फंदा सीधा बना लेंगे। अब रो फोर पर आ जाइए Wrong side से। तो फोर्थ रो देखिए सेम हम रो टू की तरह ही बनाएँगे। पहला फंदा हमने उल्टा उतारा, धागा पीछे, दो फंदे हम सीधे बनाएँगे और पांच फंदे हम उल्टे बनाएँगे। Wrong side से सारी रो हमारी इसी तरह से ही पड़ेंगी इस डिजाइन में। दो फंदे सीधे बनाएँगे और पांच फंदे उल्टे बनाएँगे। पूरी रो हमने इसी तरह से ही कंप्लीट करनी है। लास्ट में देखिए जो तीन फंदे बचेंगे उसमें दो फंदे हमारे सीधे आएंगे और लास्ट का फंदा हमारा उल्टा पड़ेगा। अब देखिए रो फोर बनाने के बाद हमारा डिजाइन भी यहाँ पर ओवर हो जाता है। अब यही चार रो हम बनाते जाएंगे, रो वन से लेके रो फोर तक ही हम कंटिन्यू करेंगे और हमारा ये ब्यूटीफुल सा डिजाइन कुछ इस तरह से बनता जाएगा। तो डिजाइन को ट्राई जरूर कीजिएगा, इसमें भी आपको इतना क्लियर नहीं दिख रहा होगा बट बनता बहुत प्यारा है ये डिजाइन जाली वाला। तो I hope आपको पसंद आया होगा। कैसा लगा प्लीज एक कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।